नैनो, एक क्रांति, एक उम्मीद। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी कार की जिसने इंडिया में तहलका मचा दिया था। जी हां, मैं बात कर रहा हूं टाटा नैनो की। साल 2008 में लॉन्च हुई नैनो ने लाखों लोगों का कार का सपना पूरा किया था। आज फिर से नैनो की चर्चा हो रही है, लेकिन इस बार वजह है इसका इलेक्ट्रिक अवतार। जी हां, सुनने में आ रहा है कि टाटा मोटर्स बहुत जल्द नैनो का इलेक्ट्रिक वर्जन निकालने वाली है। यह खबर न केवल ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में हलचल मचा रही है, बल्कि उन लोगों के लिए भी उत्साहजनक है जो पर्यावरण के प्रति जागरूक हैं और इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने की सोच रहे हैं। इस इलेक्ट्रिक नैनो का नाम जयम नियो हो सकता है। यह नाम अपने आप में एक नई शुरुआत का प्रतीक है, जो न केवल तकनीकी उन्नति को दर्शाता है, बल्कि एक स्थायी भविष्य की ओर भी इशारा करता है। जैम नियो असल में नैनो का ही एक इलेक्ट्रिक रूप है, जिसे 2018 में कोयम्बटूर की कंपनी जैम ने बनाया था। इस कार को बनाने के पीछे का उद्देश्य था एक किफायती और पर्यावरण के अनुकूल वाहन प्रदान करना, जो भारतीय सड़कों के लिए उपयुक्त हो। पहले जयम ने ओला कैब्स के लिए 400 नियो कारें बनाई थीं, जो कि एक पायलट प्रोजेक्ट का हिस्सा थीं। इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य था इलेक्ट्रिक वाहनों की क्षमता और उनकी उपयोगिता को परखना। लेकिन अब खबर है कि यह कार आम जनता के लिए भी मिलेगी। यह एक बड़ा कदम है, क्योंकि इससे न केवल इलेक्ट्रिक वाहनों की पहुंच बढ़ेगी, बल्कि लोगों को एक सस्ता और टिकाऊ विकल्प भी मिलेगा। उम्मीद है कि जयम नियो भारतीय बाजार में एक नई क्रांति लाएगी और इलेक्ट्रिक वाहनों को मुख्य धारा में लाने में मदद करेगी। अखबारों में छपा है कि नैनो ईवी की कीमत पांच लाख रुपए से कम हो सकती है। अगर ऐसा हुआ तो यह इंडिया की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार होगी। कम कीमत का मतलब है कि अब हर कोई इलेक्ट्रिक कार खरीदने का सपना देख सकता है। हालांकि आखिरी कीमत बैटरी की कीमत, सरकार की छूट और मार्केट में कितनी डिमांड है, इन सब पर निर्भर करेगी। एक चार्ज में कितनी दूर, जानिए। नैनो की पावर नैनो ईवी में बेहतर वोल्ट की बैटरी होने की उम्मीद है। कह रहे हैं कि यह बैटरी एक बार चार्ज करने पर 200 किलोमीटर तक चलेगी। यह शहर में घूमने और छोटी यात्राओं के लिए बहुत अच्छा है। हालांकि असली रेंज कैसे चला रहे हैं, ट्रैफिक कैसा है और मौसम कैसा है, इन सब पर निर्भर करेगी।
छोटी कार, बड़े फीचर्स, नैनो से होंगे सभी इंप्रेस। नैनो ईवी में आपको पेट्रोल वाली नैनो जैसा ही छोटा और आसानी से चलाने वाला डिजाइन मिलेगा। इसमें इलेक्ट्रिक पावर स्टीयरिंग भी है, air conditioning, front power window और ब्लूटूथ मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले और रिमोट लॉकिंग सिस्टम जैसे फीचर्स होंगे, ऐसा माना जा रहा है। इसके अलावा इसमें एयरबैग भी होंगे और एबीएस जैसे सेफ्टी फीचर्स भी हो सकते हैं, जो ही सके सत्य तो इसे और सुरक्षित बनाते हैं। टाटा और जयम की जोड़ी, नैनो इलेक्ट्रिक की है कहानी। यह कहानी है दो दिग्गज कंपनियों की, जिन्होंने मिलकर एक क्रांतिकारी कदम उठाया है। खबरों की माने तो टाटा मोटर्स ने जैम कंपनी को खरीद लिया है और नैनो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की पूरी जिम्मेदारी जैम को दे दी है। यह डील भारतीय ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हो सकती है। जैम को इलेक्ट्रिक गाड़ियों की अच्छी जानकारी है, जबकि टाटा मोटर्स को गाड़ियां बनाने का अच्छा खासा तजुर्बा है। दोनों कंपनियों की विशेषज्ञता का मेल एक नई दिशा में ले जा सकता है। जयम की तकनीकी कुशलता और टाटा की उत्पादन क्षमता मिलकर एक बेहतरीन उत्पाद तैयार कर सकती है। यह साझेदारी इंडिया में एक सस्ती और बढ़िया इलेक्ट्रिक कार लाने में मदद कर सकती है। नैनो इलेक्ट्रिक कार न केवल पर्यावरण के लिए फायदेमंद होगी, बल्कि आम जनता के लिए भी सुलभ होगी। यह कदम भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों के भविष्य को नई ऊंचाइयों पर ले जा सकता है। टाटा और जैम की यह जोड़ी भारतीय सड़कों पर एक नई क्रांति ला सकती है। सफर होगा किफायती नैनो ईवी के साथ। यह कार न केवल आपके सफर को सस्ता बनाएगी, बल्कि आपके रोजमर्रा के खर्चों में भी कमी लाएगी। नैनो से होगा सब कुछ आसान, चाहे वह आपके ऑफिस का सफर हो या बच्चों को स्कूल छोड़ने का काम। नैनो ईवी हर काम को सरल और सुविधाजनक बना देगी। टाटा नैनो ईवी के आने से इंडियन इलेक्ट्रिक वाहन मार्केट में हलचल मच सकती है। यह कार न केवल अपने किफायती दाम के लिए जानी जाएगी, बल्कि इसकी तकनीकी विशेषताएं भी इसे खास बनाएंगी। इसकी कम कीमत और टाटा ब्रांड पर लोगों का भरोसा इसे ग्राहकों के बीच काफी पॉपुलर बना सकता है। टाटा की विश्वसनीयता और नैनो ईवी की किफायती कीमत इसे हर घर की पसंद बना सकती है। नैनो ईवी की कामयाबी देखकर दूसरी कंपनियां भी सस्ती इलेक्ट्रिक कारें लॉन्च कर सकती हैं। इससे इलेक्ट्रिक वाहन मार्केट में प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी और ग्राहकों को और भी बेहतर विकल्प मिलेंगे।
कुल मिलाकर नैनो ईवी इंडिया में सस्ता और पर्यावरण के लिए अच्छा ट्रांसपोर्ट का एक बढ़िया विकल्प बन सकती है। यह कार न केवल आपके पैसे बचाएगी, बल्कि पर्यावरण को भी सुरक्षित रखेगी। नैनो ईवी की चार्जिंग भी बेहद आसान है। इसे आप घर पर या किसी भी चार्जिंग स्टेशन पर आसानी से चार्ज कर सकते हैं। शहर की सड़कों पर नैनो ईवी का सफर न केवल आरामदायक होगा, बल्कि यह ट्रैफिक में भी आसानी से चल सकेगी। यह कार परिवार के लिए भी एक बेहतरीन विकल्प है। इसके अंदरूनी स्पेस और आरामदायक सीटें इसे परिवार के हर सदस्य के लिए पसंदीदा बना देंगी।